Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका एक और वीडियो में। और आज की वीडियो जो रहेगी वो मतलब कि मैं स्टूडेंट्स के बारे में बताऊंगा आपको, जो न्यू स्टूडेंट्स यहाँ पे आते हैं और मतलब कि उनकी क्या रियलिटी रियलिटी है, मतलब reality in the sense of jobs वगैरह में नहीं, कि एक और दूसरी चीज़ पे बात करूँगा। आप वीडियो पूरी देखना, आपको समझ लग जाएगी मैं क्या कहना चाहता हूँ। और आज स्टूडेंट्स के बारे में बात करूँगा। दूसरी बात, मैं स्टूडेंट्स को डिवाइड करूँगा दो कैटेगरीज में। देखिए, पहली कैटेगरी तो है जिन्होंने सिर्फ पैसा कमाना है, वो किसी तरह AUSTRALIA पहुंचना चाहते थे, STUDENT VISA हो चाहे वर्क वीज़ा हो, कौन सा भी वीज़ा पे वो पहुंचना चाहते थे, लेकिन वो STUDENT VISA पे आ गए और उन्होंने मतलब कि पढ़ाई नहीं करनी है या पढ़ाई उनसे होती नहीं है और सिर्फ पैसा कमाना, और वो सिर्फ पैसा कमाने ही आए हैं इन, इन शॉर्ट। तो मेरा मतलब मैं उस चीज़ के ख़िलाफ़ नहीं हूँ। देखें, कईयों का गोल पैसा होता है, वो पैसा कमाए, वो मैं उसके ख़िलाफ़ नहीं हूँ। वो मैं बताता हूँ आपको, आगे पता लगेगा कि मैं किस चीज़ के ख़िलाफ़ हूँ। ख़िलाफ़ तो मैं हूँ ही, लेकिन दूसरे जो कैटेगरीज हैं वो है स्टूडेंट्स जो कि पढ़ने आते हैं फॉर ऑब्वियसली, मतलब उन, उन्होंने जेनुअनली डिग्री करनी है, जेनुअनली कुछ भी डिप्लोमा करना है या मास्टर्स करनी है या पीएचडी करनी है, जेनुअन काम करना है, मतलब कि जो यूनिवर्सिटी में आया वो ही यूनिवर्सिटी की स्टडी कंटिन्यू करनी है, या कॉलेज में आया तो कॉलेज की स्टडी कंटिन्यू करनी है। तो ये मैं वीडियो क्यों बना रहा हूँ, किन किन मतलब किस किस सेक्ट ऑफ स्टूडेंट्स को मैं टारगेट कर रहा हूँ। मैं उनको टारगेट कर रहा हूँ कि जो पढ़ने आते हैं, जिनके लॉन्ग टर्म गोल्स उनको डिफाइंड होते हैं, मतलब कि वो इंडिया से सोच के आते हैं कि हाँ, जैसे मैं सोच के आया हूँ कि मेरे को आईटी में सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में जाना है आगे, तो मैं आईटी कंप्लीट करूँगा, उसके बाद मैं जॉब्स के लिए अप्लाई करूँगा। So one day I will get to my goal, okay. तो एक तो ये चीज़ होगी जो इंडिया से सोच के आए हैं और जो कर रहे हैं, जैसे मैं कर रहा हूँ, मैं आईटी का स्टूडेंट हूँ, जिसको नहीं पता, जो न्यू न्यू ईयर देख रहा है, मैं आईटी का स्टूडेंट हूँ और मेरे को एक साल हो गया, मैं उसी यूनिवर्सिटी में, जिसी जिस यूनिवर्सिटी में आया था उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा हूँ। और मैंने कोर्स नहीं चेंज किया, मैंने अपनी यूनिवर्सिटी नहीं चेंज की, मैंने कुछ सब्जेक्ट्स नहीं चेंज की या कुछ ऐसा। और मैं आईटी कर रहा था, आईटी कर रहा हूँ और करता हूँ, करता ही रहूँगा, मतलब कंप्लीट करूँगा। मेरी एक एक डेढ़ साल की रह गई है, मैं बैचलर्स में आया था तो मैं कंप्लीट करूँगा, उसके बाद अब मैं जॉब जॉब्स टारगेट करूँगा। तो ये तो होगी मेरी बात कि मैं मेरे जैसे स्टूडेंट्स जो जेनुअनली पढ़ना चाहते हैं और जेनुअनली बनाना चाहते हैं, लेकिन आ, वही बात आ गई ना कि मैं टारगेट किस सेक्ट को कर रहा हूँ। टारगेट उस सेक्ट को कर रहा हूँ जो कि आए तो मेरे जैसे ही हैं, आए तो मेरे जैसे पढ़ने थे, आए तो गोल डिफाइन करने, लेकिन वो इधर आके उनका गोल चेंज हो गया, पैसा देख के या अपने फ्रेंड से इन्फ्लुएंस होके वो मतलब कि डिफरेंट डायरेक्शन में चल गए। फॉर एग्जांपल, मैं अगर सोच के आया हूँ कि मेरे को आईटी करनी है, आईटी कंप्लीट करनी है, उसके बाद जॉब करनी है, और मैं यहाँ पे आके अपने फ्रेंड्स की इन्फ्लुएंस में आके मैं, क्योंकि मेरे मोस्ट ऑफ द फ्रेंड्स जो थे सेमेस्टर वन में मेरे साथ, वो सारे मतलब उन्होंने COURSE CHANGE कर लिया या फिर वो कुछ अलग ट्रक चलाने लग पड़े या सिक्योरिटी करने लग पड़े या पैसा कमाने, इन शॉर्ट पैसा कमाने लग पड़े, जो मतलब सेवन डेज़ काम करके, ऑब्वियसली सेवन डेज़ काम करोगे तो आपका पैसा ज़्यादा बनेगा, तब तो अनलिमिटेड राइट्स थे और पैसा जितना मर्जी छाप सकते थे। तो अगर मैं चाहता तो मैं भी उनके साथ जा सकता था सिर्फ पैसा दे के, लेकिन मैंने मैं क्यों नहीं गया, क्योंकि मेरे लॉन्ग टर्म गोल डिफाइंड है। और अगर मैं और अगर मतलब फॉर एग्जांपल आप भी आते हो जैसे, और आपको पैसा दिख जाता है और आप पैसे से इन्फ्लुएंस हो जाते हो और अपना कोर्स छोड़ देते हो या अपने लॉन्ग टर्म गोल छोड़ देते हो, वो चीज़ नहीं करनी चाहिए। देखें, आप थोड़े से पैसों के लिए या मतलब अपना फ्यूचर पे फ्यूचर का रिस्क ले रहे हो। आप अगर आपसे अगर जेन्युइनली पढ़ाई नहीं हो रही, आप COURSE CHANGE कर लो। अगर आपसे पढ़ाई हो रही है, आपके गोल्स हैं, लेकिन आप पैसा देख के या फिर आप अपने फ्रेंड से इन्फ्लुएंस होके किसी और कोर्स में जा रहे हो, या फिर आप सेवन डेज़ काम कर रहे हो, या फिर आप सिर्फ पैसा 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 कर रहे हो, तो आई डोंट थिंक सो कि वो मतलब लॉन्ग टर्म मतलब लॉन्ग टर्म वो चलेगी चीज़। क्योंकि अगर लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो अगर if you have a degree you have a good job, good job के आगे आगे सारा कुछ बढ़ता जाता है, आपकी सैलरी इंक्रीज होती रहती है, आपके पैसे बढ़ते रहते हैं। आ, आप शॉर्ट टर्म पैसों के लिए अपने लॉन्ग टर्म पैसों और गोल्स को आप ठुकरा रहे हो। तो जो भी न्यू स्टूडेंट्स आ रहे हैं, मेरी उनसे यही रिक्वेस्ट है, अगर आप इंडिया से सोच के आ रहे हो कि आपको जो जो तो इंडिया से सोच के आ रहे हैं मेरे को COURSE CHANGE करना है, जाके मेरे को पैसा बनाना है, वो तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, जिसको पैसा बनाना है वो पैसा बनाए। लेकिन मेरा कहने का मतलब है कि if you are coming to Australia in Feb intake या JULY INTAKE, जो भी आगे आ रहे हैं AUSTRALIA में स्टूडेंट्स, अगर वो अपना माइंडसेट तैयार करके आए कि हमें अगर आईटी लिया है या फिर हमने कॉमर्स लिया है या फिर हमने नर्सिंग लिया है तो हमें उसी चीज़ में ही आगे बढ़ना है, तो वो बेटर रहेगा। आप इंडिया से सोच के आएँ, आप इंडिया से विचार विमर्श करके अपने पेरेंट्स से करें, अपने फ्रेंड से करें, या फिर आपका जो भी गाइड है या जो भी जो भी AUSTRALIA में है उससे बात करें। आप उसे पूछिए क्या डिफिकल्टी लेवल है, मैं कर पाऊँगा नहीं कर पाऊँगा। आप अपने आप को खुद को एग्जामिन करिए कि आप कर सकते हो या आपके लॉन्ग टर्म गोल में आप अपना मतलब फॉर एग्जांपल आपको मैं हर चीज़ एग्जांपल से क्यों समझा रहा हूँ, क्योंकि मेरे साथ मेरे जो आसपास वाले बंदे हैं या फिर मेरे साथ हुआ हुआ ये चीज़ें, तो आपके साथ भी होंगी ऑब्वियसली। एक जो अभी सितंबर इंटेक में मेरा एक जूनियर आया था, वो कहता था मैंने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग करनी है, ये वो भैया मेरे को गाइड करो, और हमारे ग्रुप के साथ बैठता था जो मतलब आईटी के सीनियर्स हैं उसके। तो उसने रियलाइज़ किया कि वो आईटी उसके बस की बात नहीं है, क्योंकि आईटी सबके बस के बात नहीं है, या फिर कोई भी आप फील्ड में जाओ आपको लगता है कि आप ये मैं नहीं कर सकता यार, ये बहुत डिफिकल्ट है यहाँ पढ़ाई, या फिर समथिंग लाइक दैट, आपको फील होता है कि मैं नहीं कर सकता, तो फिर फिर आपको चेंज कर लेना चाहिए कोर्स, या फिर आपको कोई छोटा कॉलेज ले लेना चाहिए, या फिर आपको जो भी अच्छा लगता है और कुछ सेकेंड ऑप्शन आपको वो ले लेना चाहिए। अगर जेनुअनली अगर आपको अच्छा मतलब कि आपको फील हो रहा है कि मैं नहीं कर सकता, तो वो पैसे वेस्ट करने का कोई आगे फ़ायदा नहीं है, आप फेल हो जाओगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। आ, मेरा और मेरे जो फ्रेंड्स का यही प्लान है, मतलब कि जो मेरे एक दो फ्रेंड्स रह गए हैं मेरे साथ आईटी में, बाकी तो सब छोड़ के चले गए हैं, मतलब कि वो कभी कोई कुकरी में चले गया है, कोई कारपेंटिंग में चले गया, कोई वो फ्लोर वाला होता है, एक फ्लोर टाइलिंग वाला, उसमें चला गया, ट्रेड कोर्सेज में चला गया इन शॉर्ट। तो एक दो जन रह गए हैं, उनका तो गोल यही है कि लॉन्ग टर्म सोचना हमने, और if you think long term मुझे लगता है कि आपके लिए अच्छा होगा। देखें मेरी जो बात है वो हर एक बंदे से रिलेट नहीं करेगी, बट जो भी जो यहाँ पे आ गए उनसे तो कभी नहीं करेगी रिलेट, क्योंकि यहाँ पे आके वो इन्फ्लुएंस हो ही जाते हैं भाई। बट मैं यही न्यू स्टूडेंट्स को एडवाइस दूंगा और मैं यही समझाऊंगा एज अ बिग ब्रदर कि आप अपना गोल डिफाइन करके आएँ। यहाँ पे आगे लगता है आपको आपसे नहीं होगी तो चेंज करें, अगर आप कर पाओगे आपकी फ़ीस निकल रही है, और अगर if you want to really मतलब really have passion for the thing, आप कोर्स मत चेंज करो, आप, आप मतलब एक्सेल कर जाओगे भाई, पास पूस हो जाओगे, अच्छे ग्रेड्स आ जाएंगे, जॉब जॉब अच्छी लग जाएगी और आपका पैकेज भी अच्छा लग जाएगा। तो बस यही है, मतलब मेरा कहने का ये भी नहीं मतलब है कि जो स्टडी करता है वो पैसे नहीं कमाता। देखो मैं स्टडी कर रहा हूँ, मैं पैसे भी कमा रहा हूँ, मैं फीस भी खुद भर रहा हूँ। देखिए आपको स्टडी को भी टाइम देना पड़ेगा, पैसे को भी टाइम देना पड़ेगा। मेरा वो मतलब था कि अगर आ, मेरा फ्रेंड जो मेरा कोर्स छोड़ के चला गया हुआ और उसने कॉलेज में एडमिशन ले रही हुई है, वो 2000 वीक में कमाता है। लाइव एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं, अभी की बात है, वो 2000 वीक में कमाता है। देखिए मैं उससे 50% भी नहीं कमा रहा हूँ, लेकिन मैं अपनी फ़ीस भरने लायक कमा रहा हूँ। तो मेरा कहने का मतलब है कि आपको फ़ीस भी भरनी है तो आपको पढ़ना भी है, तो you have to divide, मतलब काम भी करना है और पढ़ना भी है, तो you have to divide the time और आपको मैनेज करना पड़ेगा। जैसे मैनेज हो गया, जैसे मैं तो मैनेज कर रहा हूँ भाई, मैं ऐसे बोलूँ क्योंकि मैंने फ़ीस भी अभी तक खुद ही दी है और मैंने कुछ एक्स्ट्रा खर्चे, मतलब एक्स्ट्रा खर्चे वगैरह कम करके सारा कुछ मैनेज हो जाता है। मतलब अगर आपका बस अपना गोल बना गया ना यार, मेरा कहने का मतलब मैं जितनी मर्जी बातें आपको बोल रही हूँ, आपको बस आपको इंडिया से या फिर इधर आके एक मंथ में आपको सोच लेना कि आपको क्या करना है और जेन्युइनली आपको क्या करना चाहिए वो सिर्फ आपको पता। देखो मैंने समझा दिया आपको बात, लेकिन कई कई समझेंगे कई नहीं समझेंगे। देखो एक एक दो जाने भी समझ गए तो उसमें मतलब कि मेरे को अच्छा लगेगा कि कोई मेरी बात से समझे। और मैं कुछ आपको फालतू एडवाइस नहीं दे रहा हूँ। जब भी आप आओगे ना, आप देख लेना, आप फर्स्ट सेमेस्टर में आओगे आपकी क्लास भरी होगी साठ साठ बच्चों से, आप सेकंड सेमेस्टर में जाओगे बीस बच्चे रह जाएंगे। तो आपका भी मन करेगा यार मैं क्यों कर रहा हूँ, मैं इतनी फ़ीस क्यों भरूँ, मैं क्यों ये करूँ। आप इन्फ्लुएंस होने के मतलब कि आपका माइंड चेंज होएगा। लेकिन वही बात आ गई, आपका डिसीजन है लास्ट में। बट मैं तो कह रहा हूँ कि अपना विजन अपना दूर का रखें, थोड़ा लॉन्ग टर्म सोचें, शॉर्ट टर्म पैसे के पीछे मत भागना, लॉन्ग टर्म पैसे के पीछे पीछे भागना, क्योंकि अगर यहाँ पे किसी की भी प्रोफेशनल जॉब लग जाती है तो एक दो साल में ही पैकेज डबल हो जाता है। तो रिसर्च अबाउट द पैकेजेस के कितने कितने AUSTRALIA में पैकेजेस मिलते हैं किसी भी फील्ड में, तो आपको पता लग जाएगा कि प्रोफेशनल जॉब में क्या हाल है। बाकी आपकी मर्जी है, आपकी मेहनत है, आपने मेहनत करनी है, आपने सोचना है, आपकी स्टडी है, आपने पैसे खर्चने हैं, आपने फ़ीस देनी है। आ, मैं बस आपको समझा सकता हूँ और मैंने समझा दिया। आ, आज के लिए इतने हैं भाई, बहुत बोल लिया। और thank you guys for watching. अगर आपको मेरी थोड़ी सी भी एडवाइस अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट करके जाना कि भैया आप सही बात कर रहे हो या नहीं बात कर रहे। अगर आपको किसी मतलब आपको मतलब आपने किसी ने किसी ने भी मेरे को कुछ आ, मेरे को एडवाइस देनी है कि आप गलत बोल रहे हो या आप कुछ हो रहा है, मतलब फीडबैक देना है, तो कमेंट्स में you are open. Thank you guys for watching और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। और new students best of luck, good luck जो भी आ रहा है।